कि नमस्कार दोस्तों सबस्वागत है सभी का मेरे इस नई वीडियो में आज हम लोग जानेंगे कि वीपी आर्पी एप के माध्य हम से हम लोग आजीवी का योजना हम लोग किसी दीदी का या किसे समू का कैसे बना सकते हैं सबसे पहले आप अपने मोबाइल के प्लेइस टोर कर लिथे हैं ऐसकरने के बाद ये एक पेज और खूलता है जिसमें कि आ अईडी और पास्वर्ट दालने का जगा मिल यहां पर हम याजा मीला हुआ हुआ है उसको डैलने के बाद जो मुझको पास्वर्ड के लोट हओए उसको मैं ०ाल सकता हूं डालने के बाद समलोग sign in कर लेंगे sign in करने के बाद सबसे पहले हमको सामने के page में दिखाई देगा उपर में आप लोग देख पा रहे हैं ये 3 लकीर में हम लोग home का option मिलता है और दूसरा जो मिलता है वो लागाउट का option मिलता है उसी प्रकार बगल में हम लोग देखेंगे कि लेंग्वेज को हम लोग कैसे change कर सकते हैं इंग्लीज करना चाहते हैं इंग्लीज का हिंदी का और बगल वाला हरे रंग का बिंदो आपको दिखाई दे सबसे पहले आप लोग सामने में लफ लुग देख पा रहे हैं कि तीन समु हमको दिखाए दे रहे हैं जैम आप बमलयशवरी दूसरा वैशनवी समु तो जो भी समू का हम लोग entry करना चाते हैं उस समू को जा करके हम लोग directly touch कर लेते हैं मालो हम लोगों वेशनवी समू का entry करना है तो जिसमें कि हमको जितने भी दिदियां है समू में है वो सेभी का नाम दिखाई दे रहा है सांते निशाद नदु कमारी है इसके पहले करने से से पहले मैं बताना चाहूंगा कि ऊपर में आपको तीने option दिखाई दे रहा एक तो जिए इतले सबसे पहले उसका profile entry होगा member profile के माद्य हम से उसके बद livelihood plan बनेगा और last में जो करेंगे हम वो उसका समूव को उस सदसे को ranking देंगी कि उसको प्रात्मिकता के आधार पर हम लोग उसको अलग-अलग ranking देंगे पहला ranking है तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि profile entry हम लोग कैसे करते हैं त इस दिदी को हम लोग टॉच कर लेंगे उस दिदी के नाम को अब अरुचे के नाम को अमालो ही यह इस दीदी का अगल दीदी का entry करना है तो सबसे बहग को एशाय प्रसका चिन्त देख रहा है उसको आप लोग rif कर लेंगे हैश करने से विदी एक पेजे खोलता है उसमें हम लोग देख पा रहे हैं कि दीदी कौन कों से आजिव का गतिविदी में सनलगना है कृषी में है या अन्या कृषी आधारित गतिविदी में है पशुपालन में है NTFP में है नॉन फर्म किसी अगर कुछी प्रकार का काम करती होंगी सुक्ष्म उद्यम तो इन सब ग कोटल कुल सभी गतिविदी का कुल आमदनी कितना हो रहा है यहां पर वो आटो कालेट हो जाएगा इंट्री करने के बाद हम लोग आगे बढ़ जाएंगे आगे बढ़ने पर आप लोग देख पा रहे हैं कि वो दीदी कौन से प्रकार के बिजनिस और्गनाइजिशन में ह किस प्रकार के किस प्रकार के संगठन में है उत्पादक समुझ जैसे पीजी है प्रोडूसर ग्रूप है या फिर किसी प्रकार के साकारी समीतिक है यदि वो दीदी किसी प्रकार के संगठन में होगी तो हां और नहीं होगी तो ना मालोद दीदी नहीं होगी तो डारेक्ट प्रोडिसर ग्रूप तेसरा जो कॉस्चन है कि वो ज़ी जो भी जो जुड़ी हुई है और दीन क्macा काया करता है ऊब करता ऐने का काम करता है से इन्पोर्ट खरीदने कि बादन काव करता है कि प्रकार और कम करता हो आप लोग अलग-अलग ऐप्शन ग्रूप है कोपरेटिव सोसाइटी किसी प्रकार का साकारी समीति में या फिर अन्य किसी प्रकार के और संगठने जुड़ना चाहती है यह जानकर आगे बढ़ जाएंगे आगे बढ़ने को देख पाते हैं कि दीदी किस प्रकार के कर लोग शीए तो अगर नहीं कोशन यह पूछता है कि उसको किस प्रकार के लेंद सब्सक्रांग डालेंगे तो आप लोग देख पा रहे हैं कि कि च्रेनिंग उन्होंने लिया हुए चाहिए वह ब्यूटी पारलर का हो तो चिलाई सीखने का वह किसी इंतर का स्लेकि Luigi Она होई हे दीदी में अलग-अलग प्रगार करकारा का मौर्गाटा ओर्गनाचियेस्थ होते हैं नप्रगार करनाश लनाजेसर सरकारी इस में दिलया पाध्या है आप सकते हैं और आखरे जो कोस्टन है कि वह जो भी ट्रेनी लिये होगी तो कौन से साल में लिए 2022 में है यह इसे साल में 2024 में यह डालने बाद हम लोग निचे वाले नेच्ट के आप्शन से हम लोग आगे बढ़ जाएंगे आगे बढ़ने के बाद हम को देख पा रहे हैं कि दीदी ने किस प्रकार का किसी प्रकार का अगर लोन लिया है या नहीं अगर नहीं लिया है तो आप लोग देख रहे हैं कि किसी प्रकार का आगे का कोस्टन नहीं पूछ रहा है यदि हम लोग यस डालते हैं तो दूसरा जो कोस्टन पूछ रहा है कि कौन सी अजीवी का गतिविदी के लिए उन्होंने लोन लिया हुआ है क्रिषि के लिए है और उसी प्रकार तीसरा जो पारहे है कि लोन लेने का सोर्स क्या है अलग-अलग सोर्स होते हैं जैसे कि SSG VO CLF से भी मिलता है लोन बैंक लिंकेज का माध्यम से मिलता है माइक्रो फाइनस इस्ट्टूट भी कही चोटे-मोटे लोन उप्लोब्द करा सकते हैं किसी प्रकार का सहकारी समीति के माध्यम सगर लोन ली होगी या फिर इनफार्मल सोर्स मतलब किसी अपने चान पहचान के पास से लिए होंगी तो हम लोग उसका जानकारी देते जाएंगे देते के बाद हम लोग यह चौथा कोस्टन देख पा रहे हो आप लोग लोग देख पा रहे हो कि टोटल लोन का एमांट आपको लिखता जाएगा जो विसोर्स से लिए होंगे और उनका एन्वल इंट्रेस्ट कितना है वह आपको यहाँ पर आर्टो कल्कुलेट या फिर जो भी होग आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं यह एंट्री करने गवाद हम लोग इसको सेव कर लेंगे तो यह आपशन देता है कि आप इसको रखना चाहते हैं सेव करने के लिए तो हम लोग इसको यह डाल करके जो भी दीदी का हम लोग ने प्रोफाइल एंट्री किया है वह यहाँ पर दिखता जाता है ना कि आरे रंग का छोटा सा तीर कर निसान दीख रहा है तो हम लोग जान पाते हैं कि वह दीदी का एंट्री हो चुका है दूसरा जो योजना है हम लोग दूसरा जो गतिविधी है वह हम लोग डालते हैं कि हम लोग plan बनाते हैं इसको जाकर के टच करते हैं तो जितना भी दिदी का profile एंट्री हुआ है यहाँ पर हम लोग ने एग दिदी का profile एंट्री किया तो 1 दिदी का नाम होगा और उसी में ही बगल में देख पा रहे हो कि एड़ प्लान करके छोटा सा यहां पर दिया हुआ इस एड़ प्लान के माध्यम से लोग अंदर आते हैं तो अंदर आने कबाद सभी प्रकार के गतिविरी फार्मिंग है अनिमल हस्बेंटरी है एंटी एफपी है तो इसमें हम लोग कैसे योजन आनिमल हस्बेंटरी में आप देख पा रहे हैं कि वह व्यक्तिगत्त है या गुरूप है वैसे ही लास्ट में आपको बताना चाहता हूं कि अनर्यम वर्क है प्रकृतिक संसाधन प्रबंधन का इसमें हम लोग आप्शन देख पाते हैं कि क्या क्या आप्शन खूल सकता है इसमें क्यों इंफ्रास्ट्रक्चर का ही इंफ्रास्ट्रक्चर में हम लोग क्या क्या बना सकते हैं तो पहला है आप रिक्षा रूपन का काम है चेक्डेम है चेक्डेम बनाना चाहते हैं कंटूर लाइन अगर बनाना चाहते हैं ड्रेनेज ज्यादा अगर पानी जाओं व पानी अंदर जा सके याफिर कुवा बनवाना चाहते हैं इस ट्रेगर ट्रेंज बनवाना चाहते हैं या फिर हमारा जो भी बंजर जेमीन है उसके development के लिए अगर कुछ काम कराना चाहते हैं तो यह अलग-अलग प्रकार के अन्तरगत आते हैं चलिए आज अभी हम लोग देखते हैं कि एक विक्तिगत अगर योजना बनाते हैं फार्मिंग का तो उसमें क्या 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 पूश्चन पूश्चते हैं तो सीथे हम लोग जा करके इस वाले अप्शन में टेच कर लेंगे टेच करने एक बार आप लोग देख पा रहे हैं कि दीदी कौन से सीजन में हम लोग उन दीदी का प्ला योजना बनाना चाहते हैं मालो हम लोग खरीप में बनाना चाहते हैं तो दूसरा कुश्चन पूश्चन कि किस फसल में बनाना चाहते हैं यहां पर एड़ निव करके जो भी फसल में आप करना चाहते हैं हम लोग उसको चैन कर सकते हैं अलग-अलग फसलों के नाम है एजगार्ड है केला है अलग-अलग सब्जियों के है चलिए यहां पर मालू तिल का अगर करना चाहते है सिसाम का तो उनका एरिया कितने एरिया में करना चाहते है मालो डिसिमल में है डिसिमल में एकड में करना चाहते है तो एकड में डाल करके जितने भी एकड में करना चाहते है मालो एकड में तो हम लोग इसको डाल सकते है उसके बाद उनको support किस प्रकार का चाहिए उपकरण में चाहिए support या किसी प्रकार का संदशना बनवाना है inputs अगर चाहिए होगा, loan या subsidy चाहिए होगा, marketing support चाहिए होगा या फिर किसी अन्य प्रकार का अगर support उनको चाहिए होगा तो हम लोग डाल सकते हैं मालो इनको equipment में उपकरण में किस प्रकार को उपकरण चाहिए होगा तो हम लोग डाल सकते हैं, यहाँ पर अलग-अलग आप लोग देख पा रहे हैं जैसे कि इस दीदी का डाल सकते हैं मालो उसको हसिया क्या हो सकता होगी हसिया डाल सकते हैं हसिया डालने के बाद यह जो नीचे में है इस वाले अप्शन में जाना है इस वाले अप्शन में जाना है इस वाले अप्शन में जाने के बाद हमको नीचे में तील का फसल का नाम दिख रहा है यस नो अप्शन में जाकर के जो सपोर्ट हमको चाहिए तो हम लोगोंने उपकरन में लिखा था हस्या तो वो स्वयम कर सकते तो यहां पर स्वयम का अप्श्ण को चैन करके हमोग को यहां पर डाल सकते हैं मलोकर हमको चाहिए 5 हसया पांच संख्य में डाल करके इसको डन कर देंगे डन करने के बाद यह नीचे का उप्शन आप लोग देख पा रहे हैं सेव इसको हम लोग सेव कर लेंगे कि उसके बाद बैक आते हैं बैक आने के बाद जो हमारा तीसरा काम रहता है वो है लाइवलिवोड रैंकिंग देने का यहां पर लोग अगर किसी दो पूरे समों का अगर प्रोफाइल एंट्री और योजना बन जाएगा तो कि उस दीदी को हम लोग ranking देने का option भी हमारा खुलता जाता है मैं आपको एक छोटा सा और वीडियो दिखाना चाहता हूं जिसको जिएकि मेरा पहले का वीडियो है उसमें हम लोग जो ranking का काम किये थे वो मैं दिखाना चाहता हूं आप लोग देख पा रहे हैं कि जिस भी दीदी का हम लोगों ने प्रोड़ा यहां पर जिरो लिखाय रहेगा अगर सुरूह आप लोग लोग देख पा रहे हैं और पर दिदी को चेन करने का एक नंबर देने का क्या वज़ा है नीचे वज़ा आप लोग देख पार है रिजन फॉर दा रैंकिंग क्या वो किसी संकट ग्रस्त जन जाती के हैं या फिर उब्रिद्ध हैं या किसी पीवीटीजी परिवाद में से संबलित हैं अकिली बेसाहरा महिला है या फिर STSC में आते हैं महिला मुक्या है दिव्यांग है ट्रांसजेंडर है बंदवा मझदूर है भूमी हीन है घर हीन है गरीब प्रवास है मझदूर है सफाई कर्मचारी है एकल महिला परिवाद से संबंद दोंगे या फिर किसी प्रकार के वो ट्रैफिकिंग का शिकार होंगी या फिर जो समाजिक कुरीतियां होती है डैन परता होती उससे शिकार अगर कुछ अगर वो महिला होगी तो ऐसे हम लोग अलग-अलग उसका कारण दिया होता है जिसके दौरा हम यहाँ पर उसको रैंकिंग देने का उसमें आ जाते हैं सामने में इसके बाद आप लोग नीचे में देख पा रहे होंगे ऑप्शन यह तीन डंडी आप लोग देख पा रहे होंगे इसको आप लोग हम टच करते हैं तो हमको तीन ऑप्शन यहाँ पर खुल करके सामने आते हैं पहला आप लोग देख पा रहे ह है उसको वियो में भेज़ेंगे और तीसरा जो अप्शन आप लोग देख पा रहे हैं रिक्वेस्ट फॉर सब्मिशन या उसको फिर से सब्मिट करने के लिए एक रिक्वेस्ट हम लोग भेजना चाहते हैं तो हम लोग ये तीसरा कर सकते हैं सामानता अगर हमारा योजना सहीं बना हुआ है तो यह जो सेकेंड नंबर का है आप्शन सब्मिट वी लाइवलिवड प्लान टू वियो इसमें जाएंगे जाकर जाने के बाद जो हमारा प्लान बना है उसको हम लोग कहां बेज़ देंगे वियो में संबंधित जो भी समू का जो भी वियो होगा उसमें उस वाले आइडी में इनका जो भी प्लान योजना बना हुआ होगा चाहे वह आज जीविका को हो या फिर अगरारी योजनाक से संबंदित कोई भी योजना हम लें बनाया है तो वो वियो के आईडी में डिखता जाएगा तो इस वीडियो में हम लोग ने देखा कि कैसे हम लोग एक समू का या फिर एक दीदी का एक दीदी का कैसे हम लोग वी पी आरपी के माध्यम से आजीN आजी विका योजना बना सकते हैं और कैसे उसको वियू में हम लोग भेज सकते हैं आशा करता हूँ कि मेरा यह वीडियो आप लोगो को पसंद आया होगा अगर आपको आजीविका वी प्यार्पी को माध्यम से आजीविका गतिविदी entry करने में जो भी समस्य आ रही होगी तो आप मुझे को message कर सकते हैं Thank you